अमेरिकी राष्ट्रपती चुनाफ का एतिहासिक फैसला आ चुका है और अमेरिका की जनता ने राष्ट्रपती के रूप में रिपब्लिकन पार्टी के नेता डोनाल्ड ट्रम्प को चुन लिया है जी हाँ अब की बार अमेरिका में ट्रम्प सरकार आई अब आपको बताते हैं कि आखिर डोनाल्ड ट्रम्प कौन है और अमेरिका के वाइट हाउस तक पहुँचने का उनका सफर कहां से शिरूप हुआ अमेरिकी राष्टपती चुनाफ में डोनाल्ड ट्रम्प को 276 एLEKTORAL VOT मिले जबकि हिलेरी को 218 एLEKTORAL VOT मिले यानि ट्रम्प ने 60 अंकों के अंतर से इतिहास रचा है डोनाल्ट जॉन ट्रम्प, अमेरिका की राजनीती या फिर कहीं कि पूरी दुनिया की राजनीतिक जमात का एक ऐसा नाम है जो देशों दुनिया के तमाम विवादों से लड़ते जूचते, अमारिका के 45 वे राष्ट्रपती बने हैं 1946 में जन में डोनाल्ट जॉन ट्रम्प एक जानी मानी हस थी, लेखक, टीवी कलाकार और खास तोर पर रियल एस्टेट व्यवसाई में एक मंजे हुए व्यवसाई के तौर पर लोग प्रिया हैं इनके पिता का खुद का कंस्ट्रक्शन व्यवसाई एलिजबेट ट्रम्प एंड संस के नाम से था ट्रम्प ने अपना बिजनस करियर अपने पिता के साथ साजा बिजनस के रूप में ब्रुक्ली नियू यॉक से शुरू किया लेकिन पिता के प्रभाव और उनकी इच्छा की वजह से ट्रम्प ने उनका व्यवसाई छोड़ कर सुयम का रियल इस्टेट बिजनस मैन हट्टन रियल इस्टेट के नाम से शुरू किया 1997 में ट्रम्प इंटरनेशनल होटल एंग टौवर ने दुनिया के लिए अपने दर्वाजे खोले 52 मंजिला इमारत में कई स्टोर, होटल और आवासिय निर्मान किये गए ट्रम्प न्यू यॉक सिटी के एक बहुत बड़े भूभाग के जवलापर रहे हैं हैंसम नदी के सामने 52 से 72 स्टीच का बना भूभाग है जहां पर 16 इमारते हैं जिनमें से 9 सिर्फ ट्रम्प की हैं ऐसा नहीं है कि हमेशा उन्होंने केवल आसमान को ही चुआ उनके जीवन में एक समय ऐसा भी आया जब वो कर्च में जूब गए असी के दशक में रियल स्टेट व्यापार पर मंदी के दौर के साथ ही ट्रम्प पर कर्ज का बोज बढ़ गया लेकिन यह समय बहुत देर तक नहीं रहा क्योंकि ट्रम्प का मानना था कि मैं एक ऐसा तराशी हूँ जो जिस चीज को छूदे वो सोना बन जाती है और ट्रम्प ने वो कर भी दिखाया मंदी के कोहरे को चीरते हुए ट्रम्प ने अपने बिजनेस को 2 बिलियन डॉलर तक पहुँचाया जो की 900 मिलियन डॉलर के कर्थ में था 1999 में रिफॉर्म पॉलिटिकल पार्टी के जर्ये ट्रम्प ने राजनीती का रुप किया लेकिन बिजनस में कुछ परिशानियों की वजह से 2000 में ट्रम्प अपने कारोबार की ओर मुड़ गए इसके बाद 2012 में फिर से राजनीती की तरफ रुप किया और प्रेजिडेंट की रेस के लिए खुद को उमिद्वार खोशित किया ट्रम्प ने हमेशा पूर्वर राष्टपती बराक उबामा के लिए विवादास्पत बयान दिये हैं 2015 में ट्रम्प ने आधिकारिक तौर पर खुद को रिपब्लिकन पार्टी की ओर से टिकट मिलने के बाद राष्टपती पत की दोड में शामिल किया और अब अमेरिका के राष्टपती बन कर इतिहास रच दिया है बात करें ट्रम्प की नीजे जिंदगी की तो ट्रमप अब तक तीन शादिया कर चुके हैं और वर्तमान में उनकी हम सफर हैं फेमस मोडल नलानिया कनौस ट्रम्प ट्रम्प की पांच संताने हैं जीद कश्रे ट्रम्प ने अमेरिका की चंता के साथ-साथ अपने परिवार को दिया है। तो जीद का सफर ट्रम्प का काफी उतार चड़ा भरा रहा लेकिन जजबा बुलंद हो तो मन्जिल तक पहुँचने का सफर खुद बखुद आसान हो जाता है। और यहीं सच कर दिखाया ट्रम्प ने। राश्पती के रूप में भाशन देते हुए ट्रम्प ने कहा कि हम अमेरिका को दुबारा बनाएंगे और हर दुश्मन को भी दोस्त बना देंगे। बारतवासियों का मैं शुक्रियादा करता हूँ।